Jaipur में आज फिर शराब की दुकानें खोली गई। कल शुरू हुई शराब की दुकानों पर सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन नहीं होने के चलते जयपुर जिले में शराब बिक्री पर रोक लगा दी गई थी, लेकिन आज से फिर शुरू कर दी गई। आज आबकारी विभाग की ओर से पूरी तैयारी के साथ शराब की दुकानें खोली गई। शराब की दुकानों के बाहर बैरिकेडिंग की गई और पुलिस के जवान भी तैनात किए गए। वहीं शराब की दुकानों का जायजा लिया हमारे संवाददाता दिनेश कसाना ने।
लॉकडाउन पार्ट थ्री होने के साथ ही प्रदेश भर में शराब के ठेके शुरू हो गए। शराब की दुकानें खुलने से प्रदेश में कल जिस तरह सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियाँ उड़ी, उसके साथ ही राजधानी जयपुर में शराब की दुकानें पर शराब की बिक्री बंद कर दी गई। लेकिन आज फिर शराब की दुकानों पर शराब की बिक्री शुरू हो चुकी है। आप देख सकते हैं एमआई रोड का ये नज़ारा, जहाँ पर शराब की दुकान खुली है। लंबी कतारें यहाँ पर लोगों की लगी हुई है शराब खरीदने के लिए। लेकिन जिस तरह से कल सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियाँ उड़ी, उसको लेकर पुलिस प्रशासन और आबकारी विभाग की ओर से पूरी आज पालना करवाई जा रही है सोशल डिस्टेंसिंग। जो लोग शराब खरीद कर ले जा रहे हैं, काफी संख्या में अपने शराब,
देखो लॉकडाउन खुला है, अब आराम से क्या पता आगे भी कुछ भी हो सकता है, अपने घर में बैठ के आराम से पी तो सकते हैं। और ये है कुछ नहीं है, सब मस्त है हम लोग।
मतलब लंबे समय बाद आज एंजॉय करेंगे।
घर से बाहर ही आज निकले तो अब तो कम से कम एंजॉय कर ले।
सरकार की जो गाइडलाइन है उसका फॉलो कर रहे हैं आप?
फॉलो कर ही रहे। घर से बाहर निकले जब सरकार ने ठेके खोले हम लोग आ गए।
बिल्कुल, तो सर, जो सरकार की गाइडलाइन है लॉकडाउन को लेकर उसकी पालना लगातार कर रहे हैं। लेकिन जिस तरह से कल सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उड़ी, उसको लेकर आज आबकारी विभाग और पुलिस प्रशासन पूरी तरह से मुस्तैद है। सभी जो शराब की दुकानें हैं उनके बाहर पुलिस के जवान तैनात किए गए हैं। पूरी तरह से टोकन सिस्टम और बैरिकेटिंग लगाए गए हैं। आप देख सकते हैं दुकान के बाहर जो बैरिकेटिंग की गई है, बैरिकेटिंग के माध्यम से एक एक कस्टमर दुकान पर जा रहा है और वहां से शराब खरीद कर ला रहा है। पुलिस के जवान भी यहाँ पर तैनात किए गए हैं। सर, किस तरह से पालना करवाई जा रही है पूरी सोशल डिस्टेंसिंग की बात करें हम,
सर सुबह से ही लाइन लगी हुई थी और फिर हम यहाँ आके इनके टोकन दिए। टोकन से एक एक को बारी बारी से टोकन से इनको लाइन में लगा रहे हैं और दूरी बना के रखी है उन्होंने।
लग रहा है लोग सहयोग कर रहे हैं सोशल डिस्टेंसिंग के?
जी सर, सभी लोग उपयोग कर रहे हैं इसका और साथ भी दे रहे हैं और इनको समझाने की ज़रूरत नहीं है, खुद ही पालना कर रहे हैं सर सोशल डिस्टेंसिंग।
तो ये लगातार पुलिस के जवान हैं यहाँ पर जो शराब की दुकानें हैं उनके बाहर सोशल डिस्टेंसिंग की पालना कर रहे हैं। लंबी लाइनें लगाकर सोशल डिस्टेंसिंग से एक एक व्यक्ति को जो कस्टमर हैं उनको शराब की दुकानों पर भेजा जा रहा है। साथ ही उनके टोकन प्रणाली भी अपनाई गई है ताकि किसी तरह से कानून व्यवस्था ना टूटे। एक एक व्यक्ति को ही शराब की दुकानों पर भेजा जा रहा है। वीडियो जर्नलिस्ट यश माथुर के साथ दिनेश कसाना, A1TV, Jaipur.